मैं एक महिने से रोज 50 रुपे की दवाई ले रहा हूँ, पर कोई फाइदा नहीं हुआ कोई बात नहीं भाई साब, कोई बात नहीं, कल से मैं तुम्हें 40 रुपे की दवाई दूँगा, 10 रुपे का फाइदा होगा ठीक है ठीक है पर डक्डर साप एक बात बताओ मेरे को तो खासी थी फिर आपने मोशन लगनी वाली दवाई क्यूं देगी वो इसलिए तुं अब खासने से पहले सो बार सोचे का ठीक है ठीक है डक्डर साप मेरे इस मोटे पेट का कुछ करो इसका तो सिर्फ एक ही इलाज है वो क्या डाक्टर साप? तुम रोज सुबह दो ही रोटियां खाया करो ठीक है, पर एक बात बता दो डाक्टर साप ये दो रोटियां खाने से पहले खानी है या खाना खाने के बाद में ओहो, चल रोटियों को सोड़ो स्वस्थे के लिए आप रोज अक्सरसाज किया गरो डाक्टर सहाब मैं रोज फुटवाल खेलता हूँ किरकेट और टेनिस भी खेलता हूँ अच्छा ये बताओ तुम रोज कितनी देर खेलते हो जब तक मुबाल की बैटरी खतम नहीं हो जाती ओहो बड़े मूर रखो यार तुम तो पागल हो गए हो कैसे हुए मैंने एक विद्वा से शादी की उसकी जवान बेटी से मेरे बाप ने शादी की तो मेरी वो बेटी मेरी मा बन गई उसके घर बेटी हुई तो वह मेरी बहन हुई मगर मैं उसकी नानी का शोहर था इसलिए वह मेरी 89 भी हुई इसी तरह मेरा बेटा अपनी दादी का भाई बन गया और मैं अपने बेटे का भांजा और मेरा बाप मेरा दामाद बन गया और मेरा बेटा अपने दादा का साला बन गया और..बे चुपकर मुझे भी पागलरेगा क्या लो यह में दवाई लिखता हूँ डाक्टर साब दवाई जरूर लिखो लेकिन कडवी मत लिखना आरे चुपकर बैट डाक्टर साब दवाई जरूर लिखदो पर कडवी मत लिखना रमत तरीखातर एक किलो जलेबी लिखते हूँ बैट जा जादा मत बोल डाक्टर साब परचे पर ऐसा क्या लिखते हो जो सिर्फ मेडिकल स्टोर वाले ही समझ पाते हैं मैं लिखता हूँ मनना तो लूट लिया और तू भी लूट ले